देखिए, एक शब्द है अधिकांश, तो इसलिए में अधिकांश को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से Sentences में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है अधिकांश का। देखिए, अधिकांश का मतलब होता है अधिकतर, ज्यादातर, अक्सर, अधिकांशतया, बड़ा भाग, अनेकथा, अधिक से अधिक, ज्यादा से ज्यादा, आमतौर पर, मुख्य रूप से, आमतौर से, मतलब अधिकांश। इंग्लिश में अधिकांश का मतलब होता है मोस्ट या mostly, majority, primarily, mainly, basically, principally, basically, almost entirely and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं अधिकांश के। एग्जाम्पल से Sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से, जिसे बोलेंगे आम बोलचाल में, तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि लोगों का कहना है कि उनका अधिकांश समय पानी के खोज में निकल जाता है। मतलब इंग्लिश में people say that most of their time is spent in search of water. तो मोस्ट ऑफ द टाइम मतलब अधिकांश समय। दूसरा एग्जाम्पल है कि वहाँ अधिकांश समय धूप रहती है, मतलब इंग्लिश में it is sunny there most of the time. तो मोस्ट ऑफ द टाइम का मतलब अधिकांश समय, ज़्यादातर वक्त। ठीक है, तो उम्मीद है आपने अधिकांश शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.